गुड मॉर्णिंग ए स्टुडेंट्स मैं रंजीता मैं ओनलाइन क्लास में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं क्लास थ्री को पाठ टू का कहानी जो है उसको आगे पढ़ाऊंगे कल तक आप लोग ने पढ़ा धोल क्या सोचा अब तक जूठे पत्ते पत्तो का स्वाद लिया है धोल सोच रहा था कभी भी कोई जूठा ही पत्ता डस्ट बिन में डालता है तो अब तक जुठे पत्तों का स्वादी लिया है, आज असली चाट खाकर देखी जाए, उसके मन में था, आज असली चाट खाकर देखी जाए, वह उच्छनने लगा, क्या किया वह? खुशी से उच्छनने लगा, धोल की हरकत देख, चाट वाले की चीख निकल गई, अब ध भूत भूत चिलाता हुगा, भागा, क्या किया? चाट वाला भूत भूत चिलाने लगा, दूसरे लोग भी भागने लगे, दूसरे लोग चाट वाले को देखकर क्या कि ये भागने लगे, इधर जादुगर्नी की आँख खुली, तब तक क्या हुगा? घर में जो जादु गर्णी सोही थी उसकी आग खुल गए उसने चर्पाई के नीचे जूतियों को टटोला सबसे पहले उसने क्या किया अपने चर्पाई के नीचे अपने जूतियों को देखा पर जूतिया वहां नहीं थी क्या हुआ वहां जूतिया नहीं थी वह इधर-दर ढूढने लगी क्य सामने नजर पड़ी तो देखा कि कुड़े का डोल गायब है जहां डोल रहता था वहां से डोल गायब है जादुगर्णी सोच में पड़ गई अब उसको क्या हुआ चिंता हुआ उसने ध्यान से दर्वाजे की योर देखा उसने क्या किया ध्यान से दर्वाजे के तरब जमीन पर जूतियों के निसान थे, पल भर में वह सारी बात समझ गई, दुरत उसको क्या हुआ, सारी बात समझ में आ गई, कि जादूई जूतियों ने ही कुछ गुल खिलाया है, उसमें से जादूई सीसा निकाला, जादू की जूली में क्या था, उसका जादूई सीसा था, होटो में कुछ बुदबुदाई, सीसे पर तीन फूक मारी, होट से कुछ बुदबुदाई और सीसे पर तीन फूक मार दी, सीसा जैसे टेलिवेजन की एस्क्रीन बन गया, जैसे हम लोग टीवी देखते हैं न, उसी तरह का क्या हुआ, सिसा पर भी दिखाई देने लगा, धोल जहां जहां से गुजर रहा था, और जो जो कर रहा था, जो काम कर रहा था, सारा कुछ सिसे में दिखाई देने लगा, धोल जहां भी गया, और जो जो किया, क्या हुआ, सिसा मे दिखाई देने लगा दोल की सैतानी देखकर जादुगर्णी को हसी आ गए क्या हुआ दोल की सैतानी देखकर सरारत देखकर क्या हुआ जादुगर्णी को भी हसी आ गए तभी उसे सिसे में पुलिस तभी उसे क्या हुआ सिसे में पुलिस की गाड़ी दिखाई दि, सिसे में उसको क्या दिखाई दि, पुलिस की गाड़ी, वह घबराई, सोचने लगी, सोचने लगी, कहीं ढोल के साथ जादूई जूतियां भी पुलिस के कबजे में न चली जाए, ढोल को तो पुलिस पकड़ कर ले जाएगी, और साथ साथ मेरी यवी अब गैब हो जाएगी, क्या कि धोल को पकड़ने के लिए भागी, धोल के पास पहुँच गई, जादुगर्ने दुरत धोल के पास पहुँच गई, वहां भीडी कट्थी थी, वहां पर क्या थी? बहुत भीड लगी भूई थी, जादुगर्ने ने मंत्र पड़ कर हव में हाँठ बंद कर दिया जादु गर्णी अपने जादु से जूतियों को छलने से रोक लिया अब भोल पकड़ाएंगए ढॊल को भीन हो गया जादुगर्णी धोल पकड़ने में सफल हो गए सभी लोग चिलाएं सभी लोग चिलाने लगें धोल पकड़ा गया धोल क्या होगा? पकड़ लिया गया वो किसी तरह खीच कर धोल को घर लाई जादुगर्णी क्या कि किसी तरह धोल को पकड़ कर घर लाई जादूई जूतियों को उठा कर जोले में रखा उसने अपनी जादूई जूतियों को क्या किया जोले में रखा फिर ढोल को कोने में रख दिया फिर उसने क्या किया ढोल को जहां जगा था वहीं पर रख दिया दूसरे ही दिन जादुगर्णी ने एक बढ़ई बुलाया दूसरे दिन जादुगर्णी क्या कि एक बढ़ई को बुलाया धोल के छोटे छोटे पैर बनवाया जादुगर्णी क्या कि अब धोल के लिए छोटा छोटा पैर बनवाया इसके बाद अपने हाथ से उस पर रंग रोगन किया, इसके बाद उसने अपने हाथ से उसको पेंट कर दिया, रंग लगा दिया, अपनी मालकीन की निगाह में अब उसकी इज़त बढ़ गई, क्या हुआ, अपनी मालकीन के नजर में उसकी निगाह में इज़त बढ़ गई, बढ़ गई थी, अब कूडे का ढोल कोई मामे उली, कुडे दान नहीं रह गया था, क्या हुआ, अब कुडे का जो डोल था, वो कोई साधारन, कुडे दान नहीं रह गया था, उसका भी महत बढ़ गया, क्या हो गया था, उसका पैर लग गया था, अब इसका भी महत बढ़ा, आप लोग कहाने समझ गया, इसको किसने को लिखा है? जयपरकास भारती, यह देखिए मोखिक प्रस्ट, चाट वाला क्यों भागा? धोल को चलते हुए देख कर रहा भागा, उसे लगा जो भूत है, जादुगणे की आखे खुली तो उसने क्या देखा? जब ज़ादूगर्णी की याँख खुली तो उसने क्या देखा धोल और उसकी ज़ादूई जुतिया दोनों गायब है यही न देखा ज़ादूगर्णी ने बढ़ई को क्यों बुलाया ज़ादूगर्णी ने बढ़ई को क्यों बुलाया कि वह धोल के लिए छोटे-छोटे पैर बनवाना चाहती थी छोटे-छोटे पैर बनवाने के लिए धोल के छोटे-छोटे पैर बनवाने के लिए जादुगर्णी ने बढ़ाई को बुलाया जब इस कहानी को पढ़िएगा, समझिएगा कल मैं सबदर्थ और कुश्चिन इंसर कराऊंगे